नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 19 अक्टूबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Dussehra Durga Puja के अवसर पर सुरक्षा हेतु जरूरी सलाह। बिहार शिक्षक भर्ती काउंसलिंग में ये दस्तावेज होंगे अहम, इस दिन मिलेंगे नियुक्ति पत्र। राष्ट्रीय पुरस्कार जीतने पर Pankaj Tripathi का बयान। मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य कार्यक्रम का लाभ उठाने के लिए करे ये काम। आज विश्व कप 2023 के 17वें मुकाबले में भारत और बांग्लादेश के बीच होगी भिड़ंत। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। करेंसी नोट प्रेस में 117 पदों पर निकली भर्ती। भारत सरकार की मिनी रत्न कंपनियों में से एक करेंसी नोट प्रेस नासिक द्वारा सुपरवाइजर, आर्टिस्ट, असिस्टेंट और जूनियर टेक्नीशियन के कुल 117 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह सीएनपी की आधिकारिक website C N P Nashik dot S P M C I L dot com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं आवेदन की शुरुआत आज यानी कि 19 अक्टूबर से हो रही है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Dussehra Durga Puja के अवसर पर सुरक्षा हेतु जरूरी सलाह। बिहार सरकार के IPRD के द्वारा एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि Dussehra Durga Puja के अवसर पर सुरक्षा हेतु क्या करना चाहिए, जिसके तहत बताया गया है कि भगदड़ के समय संपूर्ण पूर्ण व्यवहार करें और घबराए नहीं। किसी भी आपत्ति की स्थिति में निकटतम पुलिस प्रशासन को सूचित करें। बिजली के तारों और उपकरणों से दूरी बनाकर रखें। प्रशासन की ओर से की जाने वाली घोषणाओं को ध्यान से सुने और उसके अनुसार व्यवहार करें। किसी भी प्रकार की अफवाह न फैलाएं और अफवाहों पर ध्यान भी न दें। दुर्गा पूजा के मूर्ति विसर्जन में तैराकी न जानने वाले पानी के भीतर न जाए। मेले में किसी प्रकार के पटाखे, ज्वलनशील पदार्थ न ले जाए तथा धूम्रपान न करे। मेले में किसी प्रकार की अराजकता न फैलाए। पूजा पंडालों, Dussehra मेला एवं रावण वध के अवसर पर सुरक्षित आयोजन एवं भीड़ प्रबंधन हेतु प्रशासन के निर्देशों का पालन करें। किसी भी आपातकालीन सहायता के लिए आपदा प्रबंधन विभाग के राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र के हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य चार या शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य पाँच या टोल फ्री नंबर एक शून्य सात शून्य या मोबाइल नंबर सात शून्य सात शून्य दो नौ शून्य एक सात शून्य पर संपर्क कर सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे उग्र तारा स्थान के बारे में। बिहार के प्रसिद्ध शक्ति स्थलों में saharsa जिले के महिषी में अवस्थित उग्रतारा स्थान प्रमुख है। मंडन मिश्र की पत्नी विदुषी भारती से आदि शंकराचार्य का शास्त्रार्थ यही हुआ था, जिसमें शंकराचार्य को पराजित होना पड़ा था। saharsa से 16 किलोमीटर दूर इस शक्ति स्थल पर सालों भर श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है, लेकिन नवरात्र के दिनों में और प्रति सप्ताह मंगलवार को यहाँ श्रद्धालुओं की भारी भीड़ होती है।
शक्ति पुराण के अनुसार महामाया सती के मृत शरीर को लेकर शिव पागलों की तरह ब्रह्मांड में घूम रहे थे। इससे होने वाले प्रलय की आशंका को देखते हुए विष्णु द्वारा महामाया के मृत शरीर को अपने सुदर्शन से बावन भागों में विभक्त कर दिया गया था। सती के शरीर का जो हिस्सा धरातल पर जहां गिरा उसे सिद्ध पीठ के रूप में प्रसिद्धि मिली। महिषी उग्रतारा स्थान के संबंध में ऐसी मान्यता है कि सती का बायां नेत्र भाग यहाँ गिरा था। आज विश्व कप 2023 के सत्रहवें मुकाबले में भारत और बांग्लादेश के बीच होगी भिड़ंत। आज यानी कि 19 अक्टूबर को विश्व कप 2023 के सत्रहवें मुकाबले में भारत और बांग्लादेश के बीच मुकाबला होने वाला है। बता दें कि विश्व कप 2023 में आज खेला जाने वाला यह मुकाबला भारत का चौथा मुकाबला होगा, जो कि पुणे स्थित महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाएगा। मालूम हो कि भारत टूर्नामेंट में अपने तीन मैचों में जीत दर्ज कर अंक तालिका में नंबर एक पर काबिज है। इस मैच में भी जीत हासिल कर अपनी स्थिति मजबूत करना चाहेगी। वर्ल्ड कप की बात करें तो भारत और बांग्लादेश की टीम अब तक चार बार आमने सामने आई है और तीन बार बाजी बांग्लादेश टीम के हाथ रही है। वहीं इसके अलावा भारत और बांग्लादेश ने अभी तक एक दूसरे के खिलाफ 40 वनडे मैच खेले हैं, जिसमें से टीम इंडिया ने इकतीस वनडे मैचों में जीत दर्ज की है। वहीं बांग्लादेश ने भारत के खिलाफ आठ मैचों में जीत दर्ज की है, जबकि एक मैच का परिणाम नहीं निकला। ऐसे में आज का यह मैच बेहद ही दिलचस्प होने वाला है, जिसकी शुरुआत दोपहर दो बजे से होने वाली है। बिहार शिक्षक भर्ती काउंसलिंग में ये दस्तावेज होंगे अहम, इस दिन मिलेंगे नियुक्ति पत्र। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी किए जाने के बाद बीते दिन से जिला स्तर पर काउंसलिंग की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है, जो कि 24 अक्टूबर तक चलने वाली है। ऐसे में काउंसलिंग प्रक्रिया में जिन दस्तावेजों की जरूरत पड़ने वाली है उसमें मूल बीपीएससी प्रवेश पत्र, स्वप्रमाणित आधार कार्ड, सभी शैक्षिक एवं प्रशिक्षण प्रमाण पत्र, सीटीईटी, बीटीईटी, एसटीईटी उत्तीर्ण प्रमाण पत्र, तीन पासपोर्ट साइज फोटो, जाति प्रमाण पत्र और जन्मतिथि प्रमाण पत्र शामिल है। वहीं काउंसलिंग में अभ्यर्थियों के रिकॉर्ड्स का ऑनलाइन सत्यापन किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार लोक सेवा की अनुशंसा से चयनित इन सभी विद्यालय अध्यापकों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा 2 नवंबर को गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे। खिलाड़ियों को निखारने के लिए गैर आवासीय खेल प्रशिक्षण योजना शुरू। बिहार के खिलाड़ियों की प्रतिभा को निखारा जा सके इसके लिए 8 से 14 वर्ष तक के प्रशिक्षु खिलाड़ियों के लिए गैर आवासीय खेल प्रशिक्षण योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत खिलाड़ियों को खेल विद्या में आधुनिक तरीके से प्रशिक्षण दिया जाएगा। बता दें इस बात की जानकारी कला संस्कृति मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा कि यह योजना बिहार के खिलाड़ियों के लिए भविष्य में मील का पत्थर साबित होगा। इस योजना का संचालन राज्य के प्रत्येक जिला में किया जाएगा। इस योजना का संचालन पंचायतों, प्रखंड, जिलों के मुख्य आउटडोर स्टेडियम, जिला खेल भवन, खेल मैदान व स्कूलों में होगा। प्रत्येक कार्य दिवस को चार घंटे की प्रशिक्षण अवधि रहेगी।
अब घर बैठे पेंशनर अपने लाइफ सर्टिफिकेट को करवा सकते हैं जमा। अब राज्य में पेंशनरों को अपनी लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो घर बैठे ही अपने इस काम को पूरा कर सकते हैं। दरअसल अब पेंशनर केवल सत्तर रुपए चार्ज देकर डाकघर के पोस्टमैन या ग्रामीण डाक सेवक के जरिए अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जारी करा सकते हैं। बता दें कि यह सर्टिफिकेट खुद से संबंधित विभाग को ऑनलाइन पहुंच जाएगा, जिससे कि पेंशन मिलने में कोई रुकावट नहीं आएगी। पेंशनर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। मालूम हो कि यह सुविधा सभी डाकघरों में इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही है। बता दें कि यह सुविधा डाक विभाग के द्वारा पेंशनरों को सुविधा पहुंचाने के लिए दी गई है। राष्ट्रीय पुरस्कार जीतने पर Pankaj Tripathi का बयान। बिहार के लाल Pankaj Tripathi को मिमी फिल्म में उनकी भूमिका के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के राष्ट्रीय पुरस्कार से राष्ट्रपति के हाथों से सम्मानित किया गया है। वहीं इस पुरस्कार को जीतने के बाद उन्होंने कहा कि दुर्भाग्य से यह मेरे लिए हानि और शोक का समय है। अगर बाबूजी आसपास होते तो वह मेरे लिए वास्तव में बहुत खुश होते। जब मुझे पहली बार राष्ट्रीय पुरस्कार का उल्लेख मिला तो उन्हें बहुत गर्व और प्रसन्नता हुई। यह राष्ट्रीय पुरस्कार मैं समर्पित करता हूं उन्हें और उनके जज्बे को। मैं आज जो कुछ भी हूं उनकी वजह से हूं। इस समय की वजह से मेरे पास शब्द नहीं है, लेकिन मैं खुश हूं और टीम की आभारी हूं। कृति ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार भी जीता है, इसलिए बहुत बहुत बधाई उसके लिए। इसके साथ उन्होंने मिमी फिल्म से जुड़े सभी लोगों को भी धन्यवाद दिया कि उन्होंने इस किरदार को निभाने के लिए उन्हें चुना। राष्ट्रपति ने चौथे कृषि रोड मैप का किया शुभारंभ, बोली मैं बिहारी हूँ। बीते दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने तीन दिवसीय दौरे पर बिहार की राजधानी patna पहुंची, जहां उन्होंने सबसे पहले राजधानी के बापू सभागार में दीप प्रज्वलित कर चौथे कृषि रोड मैप 2023 का शुभारंभ किया। इस दौरान राष्ट्रपति के द्वारा सभी को संबोधित करते हुए कहा गया कि मैंने करीब छह सालों तक बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड के राज्यपाल का दायित्व का निर्वहन किया। इस दौरान मैंने बिहार की संस्कृति और जीवन शैली को करीब से जाना और महसूस किया है। मेरा गृह राज्य उड़ीसा भी ऐतिहासिक रूप से बिहार से जुड़ा हुआ है, इसलिए मुझे लगता है कि मैं भी अपने आप को बिहारी कह सकती हूँ। मैंने सूरीनाम की अपनी यात्रा के दौरान वहाँ पुरातन बिहार की झलक देखी है। वहाँ आज भी लोग बिहारी परंपरा को संजोए रखे हैं। वहीं इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा कहा गया कि बिहार में वर्ष 2008 में कृषि रोड मैप की शुरुआत हुई थी। पहले कृषि रोड मैप की शुरुआत के बाद ही धान, मक्का और आलू की उत्पादकता लगातार बढ़ने लगी। फिर साल 2011-12 में धान उत्पादन में nalanda के किसान ने चीन का रिकॉर्ड तोड़ा, उन्हें पुरस्कृत भी किया गया। आलू के उत्पादन में भी बिहार ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इसके बाद साल 2012-17 में दूसरे कृषि रोड मैप की शुरुआत हुई, जिसमें दूध, अंडा, मांस, मछली पर भी जोर दिया गया। 2017 से 2023 तक तीसरे कृषि रोड मैप की शुरुआत हुई और अब हम देख रहे हैं कि कई कमियों को दूर करना बाकी है, इसलिए हम इसे आगे बढ़ा रहे हैं और चौथा कृषि रोड मैप लाए हैं। उन्होंने कहा कि चौथे कृषि रोड मैप में कुल एक लाख बासठ हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे।
राज्य के इन स्कूलों में नहीं बनेंगे परीक्षा केंद्र। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा बीते दिन राज्य के सभी जिलाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि राज्य के उन स्कूलों और कॉलेजों में इंटर वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए परीक्षा केंद्र का निर्माण नहीं किया जाएगा, जहां से पहले कदाचार से जुड़े किसी प्रकार के मामले सामने आ चुके हैं। लेकिन अगर किसी कारणवश ऐसे स्कूलों में परीक्षा केंद्र बन भी जाता है तो वहां दूसरे स्कूल के प्राचार्य को वहां का केंद्राधीक्षक बनाया जाएगा। इसके अलावा जिलावार केंद्र बेहतर हो सके, इसके लिए सभी जिलाधिकारियों को परीक्षा केंद्र चयन कर पाँच नवंबर तक सूची भेजने का निर्देश बोर्ड के द्वारा दिया गया है। इसके साथ ही बोर्ड की ओर से यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि सीबीएसई और आईसीएसई परीक्षा को ध्यान में रखकर केंद्र का चयन किया जाएगा। वहीं बोर्ड की ओर से केंद्र चयन करने के दौरान कुछ बातों को ध्यान रखने का भी निर्देश दिया गया है, जिसके तहत आपस में दो स्कूलों या कॉलेजों को टैग नहीं किया जाए, केंद्र वहीं बनाया जाए जहां चारदीवारी, मुख्य गेट, पर्याप्त कमरे आदि मौजूद हो। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Chandrabati Devi के बारे में। Chandrabati Devi का जन्म आज ही के दिन 1909 में हुआ था। यह एक भारतीय अभिनेत्री थी जो हिंदी के साथ साथ बंगाली सिनेमा में भी दिखाई दी थी। उन्हें 1935 की प्रतिष्ठित क्लासिक देवदास में चंद्रमुखी की भूमिका के लिए जाना जाता है। Chandrabati Devi ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस में मूक फिल्म पियारी से की थी और देबाकी बोस की क्लासिक मीराबाई में मीरा की भूमिका निभाने के बाद उन्हें स्टारडम मिला। उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर की देखरेख में दीनू तालुकदार से संगीत की शिक्षा ली। उनकी प्रमुख फिल्में दक्ष यज्ञ, देवदास, प्रिय जया, बड़ो दीदी, पाथेर दात्री, दुर्गेश नंदिनी आदि थी। अपने पति के साथ मिलकर उन्होंने एक फिल्म निर्माता कंपनी मूवी थिएटर की स्थापना की। वह फिल्म पत्रिका बायोस्कोप के संपादक और प्रकाशक थी। दरभंगा एम्स निर्माण में देरी पर केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री का बयान। बिहार में एक बार फिर से दरभंगा एम्स के निर्माण को लेकर सियासी गलियारों में केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर चालू हो गया है। इसी कड़ी में अब बीते दिन बिहार की राजधानी patna दौरे पर आई केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार के द्वारा अपनी टिप्पणी दी गई है। उन्होंने कहा कि दरभंगा एम्स नहीं बनने के लिए बिहार सरकार जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि अगर दरभंगा एम्स के निर्माण के लिए राज्य सरकार की ओर से संसाधन उपलब्ध करवा दिए जाते हैं तो बहुत जल्द ही दरभंगा में भी एम्स का निर्माण पूरा हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहते हैं कि यहाँ जल्द से जल्द एम्स बने और लोगों को स्वास्थ्य सुविधा मिल सके, लेकिन राज्य सरकार के द्वारा इस काम में लापरवाही दिखाई जा रही है, जिस वजह से यह काम अटका पड़ा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सभी बातें उन्होंने पत्रकारों के द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहा। शिक्षक बहाली में बीएड को लेकर बीपीएससी अध्यक्ष का बयान, इतने अभ्यर्थी हुए सफल। बीते दिन बुधवार को बीपीएससी शिक्षक बहाली परीक्षा को लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया, जिसमें बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा कहा गया कि प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक मिलाकर कुल वैकेंसी करीब एक दशमलव तीन चार लाख रही, जिसके लिए कुल एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस अभ्यर्थियों को पास किया गया है, यानी कि सफलता तिरानवे प्रतिशत है। उन्होंने बताया कि धीरे धीरे सभी विषयों का रिजल्ट जारी किया जा रहा, जो कि Dussehra से पहले पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ उन्होंने बीएड को लेकर कहा कि प्राइमरी का रिजल्ट बीएड अभ्यर्थियों को छांटकर जारी किया गया है, ऐसे में जिसने दर्द किया है वही दवा भी देगा।
आज बिहार के इस जिले में लगेगा सबसे बड़ा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 19 अक्टूबर 2023 को बिहार के jamui जिले के सिकंदरा प्रखंड मुख्यालय स्थित राधिका मैरिज हॉल में जीविका की ओर से एक जॉब कैंप का आयोजन किया जा रहा है। इस बारे में संचार प्रबंधक सुनीता कुमारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस रोजगार मेला में अठारह से लेकर पैंतीस साल तक के युवक युवती भाग ले सकते हैं। बता दें कि रोजगार सह मार्गदर्शन मेला में दसवीं और बारहवीं पास युवक युवती अपने शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र की छाया प्रति और पासपोर्ट साइज की चार फोटो लेकर यहां पहुंच सकते हैं। बता दें कि आज इस रोजगार मेला में L and T, H C L, L I C, Hope Care India Limited, E Com Express Private Limited, Shiv Shakti Biotech, R T D Global समेत कई कंपनियां भाग लेने वाली हैं। वर्ल्ड कॉम्बैट गेम्स में पूरे एशिया से इकलौता प्रतिनिधि बना बिहार का लाल। 20 से 22 अक्टूबर तक सऊदी अरब रियाद में आयोजित होने वाले वर्ल्ड कॉम्बैट गेम्स के 88 किलो वर्ग में पूरे एशिया से इकलौते प्रतिनिधि बिहार के बेटे का चयन किया गया है, जिनका नाम भोरिक सिंह यादव है। बता दें कि बिहार के kaimur के रहने वाले हैं। वहीं इस गेम में भाग लेने के लिए भोरिक सिंह यादव बिहार की राजधानी patna से रवाना हो चुके हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भोरिक सिंह यादव का चयन कजाकिस्तान अस्ताना में आयोजित एशियाई चैंपियनशिप में रजत पदक प्राप्त करने के बाद किया गया है। वहीं भोरिक सिंह यादव की इस उपलब्धि पर बिहार सरकार के कला, संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, अपर मुख्य सचिव हरजोत कौर बम्हारा, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन शंकरन और निदेशक सह सचिव पंकज राय की ओर से उन्हें बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं। बिहार में लोकसभा चुनाव के लिए बंटने लगे काम। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। ऐसे में अब इससे जुड़े कामों को बांटने की भी प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें कि निर्वाचन कार्यालय के उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी संजय कुमार मिश्रा के द्वारा मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को एक पत्र भेज मतदान केंद्रों पर न्यूनतम सुविधाएं विकसित करने का आग्रह किया गया था, जिसके बाद अब यह जिम्मेदारी मुख्य सचिव के द्वारा भवन निर्माण, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग, पंचायती राज विभाग, पथ निर्माण और नगर विकास के साथ स्वास्थ्य विभाग को दे दी गई है। वहीं मतदान केंद्रों पर पीने का पानी का इंतजाम करने की जिम्मेदारी लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग को दी गई है। इसी तरह मतदान केंद्रों तक पहुंच पथ बनाने की जिम्मेदारी पथ निर्माण विभाग को, तो वहीं बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी ऊर्जा विभाग को दी गई है। मतदान केंद्रों के लिए स्कूलों का चयन शिक्षा विभाग के जिम्मे है, तो वहीं बीमार मतदाताओं के लिए अस्पतालों में सुविधाएं बहाल करवाने की जिम्मेदारी स्वास्थ्य विभाग की होगी। मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य कार्यक्रम का लाभ उठाने के लिए करेंगे काम। राज्य की किशोरियों को स्वास्थ्य, पोषण एवं शिक्षा के स्तर में सुधार करने के लिए राज्य में मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य कार्यक्रम का संचालन किया जा रहा है। इसके अंतर्गत बिहार सरकार द्वारा सभी सरकारी स्कूलों में पढ़ रही वर्ग सात से बारह तक की छात्राओं को तीन सौ रुपए प्रति वर्ष सैनिटरी नैपकिन के इस्तेमाल करने के लिए प्रदान किए जाते हैं। हालांकि इस योजना का लाभ पाने के लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है।
जिसके तहत छात्रा बिहार राज्य की मूल निवासी होनी चाहिए और सरकारी विद्यालय में सातवीं से बारहवीं कक्षा की छात्रा हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य राज्य की छात्राओं को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना है। ऐसे में जो भी छात्रा इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं वह अपने विद्यालय के प्रधानाध्यापक से संपर्क कर सकते हैं। ईस्ट इंडिया कराटे चैंपियनशिप में बिहार के खिलाड़ियों का जलवा। अब एक बार फिर से बिहार के खिलाड़ियों ने अपने शानदार प्रदर्शन से बिहार का नाम रोशन करने का काम किया है। दरअसल पश्चिम बंगाल के दमदम बसाक बगान स्थित अमल दत्ता क्रीड़ांगन स्टेडियम में आयोजित तीसरे ईस्ट इंडिया कराटे चैंपियनशिप में ईस्ट इंडिया के पांच राज्य बंगाल, उड़ीसा, बिहार, झारखंड और अंडमान एंड निकोबार के खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था, जिसमें बिहार कराटे टीम के सत्तर खिलाड़ियों ने अलग अलग वर्ग में कई पदक अपने नाम किए, जिसमें बालक वर्ग में नितिल कुमार के द्वारा सब जूनियर कैटेगरी चालीस किलो वर्ग में कांस्य पदक प्राप्त किया, तो वहीं इनकी बहन खुशबू कुमारी के द्वारा सीनियर कैटेगरी प्लस अड़सठ किलो वर्ग में अच्छा प्रदर्शन किया, तो वहीं रूपाली कुमारी के द्वारा अंडर इक्कीस कैटेगरी माइनस पचास किलो वर्ग में स्वर्ण पदक और सीनियर कैटेगरी पचास किलो वर्ग में भी स्वर्ण पदक हासिल किया गया है। इसी के साथ रूपाली कुमारी बिहार की पहली खिलाड़ी बन गई हैं जिसने एक ही साथ दो वर्गों में दो स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिए। सुप्रीम कोर्ट की अनुशंसा पर patna हाई कोर्ट के दो जजों का हुआ ट्रांसफर। बीते दिन सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की सिफारिश पर patna हाई कोर्ट के दो जज का ट्रांसफर कर दिया गया है और साथ ही उनकी जगह पर दो नए जजों को भेज भी दिया गया। बता दें, केंद्र सरकार से सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की सिफारिश को हरी झंडी मिलने के बाद राष्ट्रपति के द्वारा भी इस पर अपनी मंजूरी दे दी गई है। जजों का ट्रांसफर किया गया है उनमें patna हाई कोर्ट के जज जस्टिस मधुरेश प्रसाद और जस्टिस सुधीर सिंह है, जिन्हें ट्रांसफर कर कोलकाता हाई कोर्ट और पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट चंडीगढ़ भेज दिया गया है। वहीं जिन दो जजों को patna हाई कोर्ट भेजा गया है उनमें गुवाहाटी हाई कोर्ट के जज जस्टिस नानी तागिया और तेलंगाना की जस्टिस अनुपमा चक्रवर्ती के नाम शामिल है। बेटे ओसामा के जान को लेकर डर रही शहाबुद्दीन की पत्नी। पूर्व सांसद और बाहुबली नेता रहे शहाबुद्दीन के बेटे उसामा शहाब को पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर राजस्थान के कोटा से बिहार के siwan लेकर पहुंची थी, जिसके बाद बीते दिन यानी कि अठारह अक्टूबर को उसामा शहाब को siwan एसीजेएम नौ न्यायाधीश अभिषेक कुमार की अदालत में पेश किया गया और फिर हुसैनगंज थाने में दर्ज मामले केस संख्या दो सौ उनचास बटा तेईस में न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। वहीं अब इन सब के बीच शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब को अपने बेटे की जान की चिंता सता रही है। बीते दिन जब हिना शहाब से पत्रकारों के द्वारा पूछा गया कि क्या आपके बेटे को फंसाया गया है, तो इस पर वह फफक फफक कर रोने लगी और प्रशासन से गुहार लगाते हुए कहा कि हमें न्याय चाहिए, अगर न्याय नहीं मिलता है तो हम लोग कहाँ जाएंगे। हिना शहाब का कहना है कि अब अगर मांग उजड़ने के बाद गोद उजड़ जाए तो क्या करूंगी। प्रशांत किशोर ने खोली लालू नीतीश की पोल। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर के द्वारा लालू यादव और सीएम नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि बिहार में स्वरोजगार और उद्योग के न होने के पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वह है पूंजी की अनुपलब्धता।
बिहार में लोगों के पास पूंजी है ही नहीं। बैंक से जो पूंजी आती है इसको देखने के लिए देश भर में एक पैमाना है जिसको बोलते हैं क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो, जिसका पता चलता है कि बैंकों में कितना पैसा जमा हुआ और कितना पैसा बैंकों ने ऋण के तौर पर अलग अलग काम करने के लिए दिए हैं। देश में सीडी रेशियो सत्तर प्रतिशत है और बिहार में चालीस प्रतिशत। उन्नीस सौ नब्बे में यह था अड़तीस प्रतिशत। लालू जी के पंद्रह साल के कालखंड में लॉ एंड ऑर्डर खराब हुआ तो लोगों ने उद्योग धंधे लगाने बंद कर दिए, बिहार छोड़कर भागने वाले लगे, जिसकी वजह से सीडी रेशियो घटकर तेईस दशमलव पांच प्रतिशत हो गई। फिर दो हज़ार चार से जो थोड़ी थोड़ी स्थिति सुधरी तो यह बढ़कर चालीस प्रतिशत हो गया, जिसके बाद बैंकों ने चालीस प्रतिशत के हिसाब से ऋण दिया तो बाकी जो बचा हुआ पैसा गया कहाँ? वह बचा हुआ रुपये बैंक ने बिहार से शिफ्ट कर दिया उन राज्यों में जहां पर उद्योग धंधे लग रहे थे। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ नब्बे से जब लालू जी मुख्यमंत्री बने उस समय से लेकर पिछले वित्तीय वर्ष में रिजर्व बैंक का डाटा बता रहा है कि छब्बीस लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए बिहार के बैंकों ने यहां से ट्रांसफर कर दिया। दूसरे राज्यों में इन बत्तीस वर्षों में बिहार सरकार का बजट इतना नहीं है। जो बिहार का पैसा है वह तो बिहार में इन्वेस्ट होना चाहिए। यही वजह है कि यहाँ स्वरोजगार की इतनी दिक्कत है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मदर टेरेसा ने कलकत्ता में मिशनरी ऑफ चैरिटीज की स्थापना उन्नीस सौ पचास में की। श्री रामलू पोट्टी ने पृथक आंध्र राज्य के लिए आमरण अनशन उन्नीस सौ बावन में शुरू किया। भारत में निर्मित पहला मिग इक्कीस विमान उन्नीस सौ सत्तर को भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया। भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक डॉक्टर एस चंद्रशेखर को एक अन्य अमेरिकी वैज्ञानिक प्रो विलियम्स फाउलर के साथ उन्नीस सौ तिरासी का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला। भारत सरकार ने अठारह सौ चौंतीस से उन्नीस सौ छियानवे तक सभी केंद्रीय अधिनियमों का इलेक्ट्रॉनिक डाटाबेस तैयार करने की घोषणा दो हज़ार में की। पॉप जोन पॉल द्वितीय ने दो हज़ार तीन में मदर टेरेसा को धन्य घोषित किया। यह संत की उपाधि दिए जाने की दिशा में पहला कदम होता है। प्रसिद्ध महिला क्रांतिकारी मातंगिनी हजारा का जन्म अठारह सौ सत्तर में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध संगीतकार आर सी बोराल का जन्म उन्नीस सौ तीन में हुआ। खगोल भौतिक शास्त्री सुब्रमण्यम चंद्रशेखर का जन्म उन्नीस सौ दस में हुआ। प्रसिद्ध शायर मजाज का जन्म उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ। भारतीय हॉकी खिलाड़ी बलबीर सिंह का जन्म उन्नीस सौ बीस में हुआ। आध्यात्मिक गुरु और फिलोसफर पांडुरंग शास्त्री आठवले का जन्म उन्नीस सौ बीस में हुआ था। काशी के प्रसिद्ध साहित्यकार भोला शंकर व्यास का जन्म उन्नीस सौ तेईस में हुआ। हिंदी फिल्म अभिनेता सनी देओल का नाम से प्रसिद्ध अजय सिंह का जन्म उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। गांधीवादी विचारधारा से जुड़ी हुई प्रसिद्ध महिला सामाजिक कार्यकर्ता निर्मला देशपांडे का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। प्रसिद्ध साहित्यकारों में से एक राम अवध द्विवेदी का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। बायोग्राफी में आज हम बात करेंगे नए संचार नियम के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे नए संचार नियम के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि व्हाट्सएप पर वायरल हो रहे एक मैसेज में दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार द्वारा नए संचार नियम के तहत सोशल मीडिया और फोन कॉल की निगरानी की जाएगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, भारत सरकार ने ऐसा कोई नियम लागू नहीं किया है। ऐसी किसी भी फर्जी अस्पष्ट सूचना को शेयर न करें।
व्हाट्सएप ने बदला अपना इंटरफेस, अब एक ही हाथ से चलाने में नहीं होगी परेशानी। मेटा के स्वामित्व वाले इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने अपने इंटरफेस में बड़ा बदलाव किया है। इस बदलाव के बाद अब आपको व्हाट्सएप को यूज करने के लिए दोनों हाथों की जरूरत नहीं होगी। इस अपडेट के बाद आप अपने व्हाट्सएप को एक हाथ से ही ऑपरेट कर सकेंगे। व्हाट्सएप का नया इंटरफेस नए कलर और रीडिजाइन इंटरफेस के साथ आया है। ये अपडेट एंड्रॉइड वर्जन दो दशमलव दो तीन दशमलव दो शून्य दशमलव सात छह पर उपलब्ध है। आपको बता दें कि व्हाट्सएप के इस अपडेट वर्जन को आप गूगल प्ले स्टोर से अपडेट कर सकते हैं। नए अपडेट में ऐप के नीचे की ओर चैट, अपडेट, कम्युनिटी और कॉल बटन दिखेगा। इन सभी टैब के साथ नए आइकन भी दिख रहे हैं। नए अपडेट के साथ सबसे बड़ा बदलाव यही हुआ है कि एक हाथ से इस्तेमाल करने के बाद भी यूजर्स अलग-अलग टैब में आसानी से स्विच कर सकते हैं। नया अपडेट फिलहाल एंड्रॉइड यूजर्स के लिए जारी हुआ है, जल्द ही इसे आईओएस के लिए भी जारी किया जा सकता है। नए अपडेट के बाद यूजर्स को ऐप में सबसे ऊपर दिखने वाला आइकॉनिक ग्रीन बार नहीं दिखेगा, अब पूरा इंटरफेस व्हाइट कलर में दिखेगा। उत्तर बिहार से हरियाणा के लिए चलेंगी दो स्पेशल ट्रेन। त्योहारों की शुरुआत हो चुकी है, ऐसे में अब सभी लोग अपने अपने घर पहुंचने की तैयारी में लग गए हैं। इसी को देखते हुए यात्रियों की सुविधा को देखते हुए रेलवे की ओर से उत्तर बिहार से हरियाणा के लिए दो स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है, जिससे कि उन लोगों को काफी सुविधा मिलेगी जो उत्तर बिहार से हरियाणा की ओर जाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूर्व मध्य रेल के द्वारा छठ पूजा के बाद यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए saharsa से अंबाला कैंट तथा रक्सौल से आनंद विहार के लिए पूजा स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि रेलवे की ओर से जिन दो स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है उनमें गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच सात सात और शून्य पाँच पाँच सात आठ saharsa Ambala cantt saharsa special और गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच तीन एक और शून्य पाँच पाँच तीन दो रक्सौल आनंद विहार रक्सौल स्पेशल ट्रेन शामिल है, जिसमें से गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच सात सात प्रत्येक शुक्रवार को चौबीस नवंबर से आठ दिसंबर तक saharsa से निकलकर अंबाला पहुंचेगी, तो वहीं गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच सात आठ छब्बीस नवंबर से दस दिसंबर तक प्रत्येक रविवार को अंबाला से निकलकर saharsa पहुंचेगी। इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच तीन एक छब्बीस नवंबर से दस दिसंबर तक प्रत्येक रविवार को रक्सौल से आनंद विहार जाएगी और गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच तीन दो प्रत्येक सोमवार को सत्ताईस नवंबर से ग्यारह दिसंबर तक आनंद विहार से रक्सौल पहुंचेगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने किस राज्य के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया है? Option A Meghalaya, option B Sikkim, option C Assam, option D Nagaland. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नागालैंड। अगला सवाल, हाल ही में किसने चेन्नई तमिलनाडु में सागर परिक्रमा के दसवें चरण की शुरुआत की है? ऑप्शन ए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, ऑप्शन बी केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला, ऑप्शन सी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, ऑप्शन डी केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमन।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमन। अगला सवाल, हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किसका शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए रबी महाअभियान 2023, ऑप्शन बी धान महाअभियान 2023, ऑप्शन सी खरीफ महाअभियान 2023, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रबी महाअभियान 2023। अगला सवाल, बिहार की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए 22 मार्च 1912, ऑप्शन बी 22 जुलाई 1911, ऑप्शन सी 22 मार्च 1911, ऑप्शन डी 10 अक्टूबर 1910। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 22 मार्च 1912। अगला सवाल, बिहार के जीटी रोड का क्या नाम है? ऑप्शन ए एनएच एक, ऑप्शन बी एनएच दो, ऑप्शन सी एनएच तीन, ऑप्शन डी एनएच चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एनएच दो। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मनीष सिंह, पूजा राज, अर्चना, गोनर शर्मा, नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, सोनू कुमार तांती, विकास दास, रूबी खातून, रविशंकर, राजीव कुमार, प्रतीक कुमारी, भूषण कुमार, अतीक खान, जैसिका गुप्ता, पुरुषोत्तम कुमार, रंजीत मिश्रा, कौशल कश्यप। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज विश्व कप 2023 में भारत और बांग्लादेश के बीच होने वाले मैच में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।